Chapter 11 understanding quadrilateral brain teaser की वर्कशीट का ये फोर्थ क्वेश्चन है। A B C D is a quadrilateral in which all four sides are equal. एक क्वाड्रिलेटरल है जिसकी सभी साइड्स क्या हैं, इक्वल हैं। Show that both pair of opposite sides are parallel. हमने प्रूव ये करना है कि इसके दोनों pair, both pair of opposite sides are parallel, जो इसकी दोनों साइड्स के जो पेयर बन रहे हैं वो क्या है, पैरेलल है। तो बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है ये, देखो कैसे करेंगे इसको। अब गिवन क्या है, A B C D जो quadrilateral, A B C D हमने बना लिया, ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल बना लिया, और in which A B B C C D D A ये सारे क्या है, इक्वल हैं, ये भी गिवन है। अब प्रूव क्या करना है, प्रूव हमने करना है ए बी, जो ए बी है वो सी डी के पैरेलल है और ए डी बी सी के पैरेलल है, ए डी बी सी के पैरेलल है, ये हमने प्रूव करना है। तो हमने कंस्ट्रक्शन क्या करी, ज्वाइन कर दिया ए सी को। ये प्रूव करने के लिए कंस्ट्रक्शन जरूरी है। ए सी को हमने ज्वाइन कर दिया और ये मान लिया हमने एंगल वन, इसको एंगल टू, इसको एंगल थ्री, इसको एंगल फोर, आप कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। वन टू थ्री फोर हमने मान लिया ये एंगल। अब क्या करेंगे, हम इन दोनों ट्रायंगल को इक्वल, सॉरी कॉन्ग्रेंट प्रूव कर देंगे। जैसे ये कॉन्ग्रेंट होएगी हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। In triangle A B C और triangle C D A, A A B C और सी डी ए, ये दोनों ट्रायंगल ले ली हमने। A B equal to C D, A B equal to C D, ये क्या है, गिवन है, क्योंकि इसने कहा था सारी साइड्स इक्वल है, ठीक है। और बी सी, और जो बी सी है वो ए डी के इक्वल है, जो बी सी ए डी के इक्वल है, ये भी इसने गिवन था कि भाई सारी साइड इक्वल है। और ए सी ए सी क्या हो गया, कॉमन हो गया, ए सी ए सी दोनों में है तो कॉमन हो गया। तो by side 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 congruency triangle दोनों क्या हो जाएंगी, कॉन्ग्रेंट हो जाएंगी। Triangle A B C congruent to triangle C D A, दोनों कॉन्ग्रेंट होगी तो angle one equal to angle two हो जाएगा, angle one equal to angle two हो जाएगा सी पी सी टी से। ऐसी angle four equal to angle three हो जाएगा, ये भी सी पी सी टी से। जब दो ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट होती है तो उनके सभी कोरस्पॉन्डिंग पार्ट भी इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास, ये रिजल्ट आ गया। और एंगल वन और एंगल टू क्या है, एंगल वन और एंगल टू क्या है, इसको हम क्या कहेंगे, ये बोलेंगे हम अल्टरनेट एंगल। कैसे, देखो ये देख, ये हमने ये एक लाइन सेगमेंट लिया सी डी और ये लाइन सेगमेंट लिया ए बी, ये ले लिया सी डी, ये लिया ए बी, और ये ए सी इसको ऐसे क्या कर रही है, ट्रांसवर्सल है, इसको कट कर रही है ट्रांसवर्सल दोनों लाइन्स को। तो ये एंगल वन है, ये एंगल टू है। अभी अभी हमने प्रूव किया कि एंगल वन और एंगल टू क्या है, इक्वल है। और ये कौन से एंगल होते हैं, आपको पता है, ये मैंने करवाया था आपको पैरेलल लाइन वाले चैप्टर में। ये कौन से एंगल होते हैं, ये अल्टरनेट एंगल होते हैं। ये देखो ये जेड सा बन रहे हैं ना, ये जेड जहाँ पे भी बने अल्टरनेट एंगल होते हैं। ये एंगल वन है, ये एंगल टू है, दोनों इक्वल हो गए, अल्टरनेट एंगल है। जब अल्टरनेट एंगल इक्वल हो जाते हैं तो लाइंस क्या हो जाती हैं, पैरेलल हो जाती हैं, यानी कि A B parallel to C D. हमारा हाफ क्वेश्चन हो गया A B parallel to C D. तो इससे हमने क्या निकाला, एंगल 1 और 2, angle 1 and 2 are alternate angle, so A B parallel to C D, इसलिए A B parallel to C D. ऐसी angle 3 equal to angle 4 था, angle 4 equal to angle 4 equal to angle 3, ये भी अल्टरनेट एंगल है। कैसे, देखो ये बनाया मैंने, ए, ये बनाया ए डी, ये बनाया ए डी और ये बनाया बी सी, इधर बना दिया बी सी, और ये कर रहा है कट इनको, ए डी और बी सी को ये ट्रांसवर्सल कर रही है कट ए सी, ये ट्रांसवर्सल कर लिए कट ए सी। तो हमने प्रूव किया एंगल 3 और एंगल 4, देखो ये भी एक जेड सा बन रहा है उल्टा सीधा सा, ठीक है। तो एंगल 3 और एंगल 4 क्या है, ये भी क्या है, अल्टरनेट एंगल है, और जब अल्टरनेट एंगल इक्वल होते हैं तो लाइन सेगमेंट क्या हो जाते हैं भाई, पैरेलल हो जाती है, लाइन्स पैरेलल हो जाती हैं। इसका मतलब है A D parallel to B C. तो दोनों चीज़ें हमने प्रूव कर दी, A B parallel to C D और A D parallel to B C. तो हमने यही प्रूव कर दिया जो इसने कहा था, both pair of opposite side of a quadrilateral A B C D are parallel, यही हमने प्रूव करना था। एक दो बार इस क्वेश्चन को आप देख लेना, इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 5 है, इजी है बिल्कुल। In a quadrilateral A B C D, एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, उसमें क्या गिवन है हमें, एंगल ए और angle D equal to 180 degree हमें गिवन है। Does this mean A B parallel to D C, क्या इसका मतलब है कि ए बी और डी सी पैरेलल हैं? वाई, ये बताना है कि क्यों। What special name does the quadrilateral have, इस, इस क्वाड्रिलेटरल को हम क्या नाम देंगे। तो हमने पहले एक क्वाड्रिलेटरल बना लिया A B C D, A B C D, हमने एक क्या बना लिया भाई, क्वाड्रिलेटरल बना लिया, और इसमें क्या है भाई, एंगल ए और एंगल डी क्या है, इक्वल है, अ, सॉरी एंगल ए और एंगल डी का क्या है हमारे पास 180 एस एम। तो लिखेंगे हम ए बी सी डी जो quadrilateral in which angle A plus angle D equal to 180, ये हमें गिवन है। और जब 180 हो जाता है ऐसे किसी क्वाड्रिलेटरल में, अ, इन दोनों का सम 180 अगर हो जाए तो हम लिखेंगे the sum of the interior angle on the same side of transversal is, uh, 180 degree, या कहेंगे, uh, सॉरी ऐसे भी कह सकते हैं interior angle on the same side of transversal are supplementary. अगर interior angle on the same side, अगर दोनों का सम क्या हो जाए भाई, दोनों एंगल का सम कितना हो जाए 180 डिग्री हो जाए, तो इसका मतलब क्या है, ए बी और डी, अ, सी डी पैरेलल हो जाते हैं। ये आपने पैरेलल लाइन वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, क्योंकि इन दोनों एंगल का सम 180 डिग्री हो गया, इसलिए ये दोनों लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। तो लिखेंगे हम A B parallel to D C, और A B parallel to D C हो गया। In this quadrilateral, in this quadrilateral one pair of sides are parallel. तो हमने एक, एक क्या दे दिया भाई, इस जो क्वाड्रिलेटरल में एक पेयर पैरेलल हो गया। जब एक पेयर पैरेलल हो जाता है तो वो क्या कहेंगे, so it is a trapezium, so this is a trapezium. आपको पता है ना ट्रेपीजियम की प्रॉपर्टी क्या होती है। ट्रेपीजियम में क्या होता है भाई, एक पेयर पैरेलल होता है और एक नॉन पैरेलल होता है। तो ये इन दोनों का सम 180 हो गया था एंगल का सम, इसलिए ये वाली लाइन और ये वाली लाइन क्या होगी भाई, पैरेलल होगी। तो इसलिए ये क्या बन गया, एक ट्रेपीजियम बन गया। क्योंकि इन दोनों लाइंस के बारे में हमें नहीं पता ये पैरेलल है या नहीं, तो हम इसको क्या बोलेंगे, इसको हम एक ट्रेपीजियम ही बोलेंगे। तो हमारा भाई, तो इसने जो क्वेश्चन पूछा था वो हो गया हमारा कि A does A does this mean A B parallel to D C, तो हम लिखेंगे yes A A B parallel to D C. और फिर आगे पूछा था उसने what special name does the quadrilateral है, इसका क्वाड्रिलेटरल का नाम क्या है, क्या नाम दोगे आप, तो ये क्या है, दिस इज ए ट्रेपीजियम. तो ये हमारी एक्सरसाइज होगी ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।